आज मैं आप सभी के साथ शेयर करूँगी आलू गोभी की इंस्टेंट सब्ज़ी की रेसिपी, जो सिर्फ पाँच मिनट में बन करके तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, सर्दी आ गई और सर्दियों में गोभी जो है बहुत ही आसानी से मिल जाती है। वैसे तो ये बारह महीने में मिलती है, लेकिन जो फ्रेश गोभी होती है, जो सर्दियों की गोभी होती है, उसका टेस्ट अलग ही आता है। तो फ्रेंड्स, सभी लोग फूल gobhi ki sabji अलग अलग तरीके से बना करके तैयार करते हैं। तो आज मैं इसको प्रेशर कुकर में बना करके दिखाऊंगी, जिससे बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले लेनी है फूल गोभी, और फूल गोभी को हमें यहाँ पर अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम गोभी ली है, आपको जितनी बनानी है आप उस हिसाब से यहाँ पर ले सकते हैं। और दो मैंने यहाँ पर लिए हैं मीडियम साइज़ के आलू। अगर आप यहाँ पर आलू ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप आलू भी ज़्यादा डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो ही आलू लिए हैं। जितनी हमने यहाँ पर गोभी ली है उसी हिसाब से हमने यहाँ पर आलू लिए हैं। अब इस तरीके से हमें यहाँ पर फूल गोभी को छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लेना है और इसको अच्छे से हमें साफ़ कर लेना है। कई बार फूल गोभी के अंदर कीड़े होते हैं, लेकिन ये बिल्कुल साफ़ है। अगर आप जब भी गोभी बनाए तो इस तरीके की आपको खिली खिली फूल गोभी लेनी है। इससे जो है हमारी फूल गोभी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है। तो गुथी हुई हमें यहाँ पर फूल गोभी नहीं लेनी है, इस बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब हमें यहाँ पर आलू को भी अच्छे से छील करके बारीक टुकड़ों में काट करके तैयार कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर सभी को अच्छे से काट करके तैयार कर लिया है और मैंने यहाँ पर इनको अच्छे से वॉश भी कर लिया है। अब हमें यहाँ पर लेने हैं टमाटर, हरी मिर्ची और अदरक। फूल गोभी के अंदर आप अदरक ज़रूर डालें, बिना अदरक के फूल गोभी के अंदर टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और चार मैंने यहाँ पर लिए है हरी मिर्ची। मिर्ची आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम ज़्यादा जैसी भी आपको पसंद हो। अब हमने यहाँ पर हरी मिर्ची को इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है, ज़्यादा बारीक हमने यहाँ पर इसको कट नहीं किया है। टमाटर को भी हमें यहाँ पर रफली चॉप कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर टमाटर की प्यूरी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने टमाटर को रफली चॉप करके डाला है, इससे जो है टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो दोनों तरीके से डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से साबुत डालेंगे तो एक अलग ही टेस्ट आएगा। तो फ्रेंड्स, कुछ टिप्स और टिक्स होती हैं जिससे हमारी जो सब्ज़ी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होती है। और आलू gobhi ki sabji को आपको यहाँ पर फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्टी हम यहाँ पर सब्ज़ी बना करके तैयार करेंगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर टमाटर को रफली चॉप कर लिया है और अदरक को भी हम यहाँ पर बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट भी डाल सकते हैं ग्राइंडिंग जार में पीस करके, या फिर इस तरीके से साबुत भी डाल सकते हैं। तो दोनों तरीके से आप यहाँ पर डाल सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमें इस तरीके से बारीक बारीक इसको काट करके तैयार कर लेना है।
आप चाहें तो यहाँ पर प्याज भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर प्याज नहीं डाली है। तो अब मैं गैस पर प्रेशर कुकर को चढ़ा देना है और हमें यहाँ पर लेना है सरसों का तेल। तो जब भी आप इस सब्ज़ी को बनाएँ तो सरसों के तेल में बनाएँ, इससे जो है टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमें यहाँ पर डाल देना है दो चम्मच जीरा और जीरे को अच्छे से हमें चटकने देना है। उसके बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, अदरक और टमाटर को डाल देना है। तो फ्रेंड्स, कैमरा बंद हो गया था जब मैंने यहाँ पर जीरा और टमाटर डाले थे। तो यहाँ पर आपको टमाटर डाल देने हैं और टमाटर डालने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड कर देने हैं मसाले। दो आधी छोटी चम्मच हमें यहाँ पर डाल देना है नमक। नमक आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पर ऐड करेंगे धनिया पाउडर। बस बेसिक से मसाले हमें यहाँ पर डालने हैं, ज़्यादा मसाले हमें यहाँ पर नहीं डालने हैं। अब हमें सभी को अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद अब हमें इसको ढक कर के रख देना है एक से दो मिनट के लिए। गैस की फ्लेम आपको यहाँ पर बिल्कुल लो कर देनी है। जो हमारे टमाटर है वो हल्के से सॉफ्ट हो जाएँगे और जो मसाला है वो अच्छे से भुन करके तैयार हो जाएगा। आधी छोटी चम्मच हमने यहाँ पर ऐड की है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे जो है सब्ज़ी के अंदर कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहे तो डालें, वरना इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो इसको भी हमें ढक कर के रख देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मसाले को भूनते हुए पूरे एक मिनट हो चुका है। तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाला जो है बिल्कुल अच्छे से भुन करके तैयार हो चुका है। मसाले ने जो है तेल भी छोड़ दिया है अच्छे से। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देनी है कटी हुई गोभी और आलू। सभी को डाल करके अच्छे से हमें यहाँ पर मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हम यहाँ पर ऐड करेंगे पानी। ज़्यादा हमें यहाँ पर पानी ऐड नहीं करना है, सिर्फ आधा गिलास हमें यहाँ पर पानी ऐड करना है। पानी डालने से जो हमारे आलू और गोभी है वो अच्छे से पक करके तैयार हो जाएँगे और बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बन करके तैयार होगी। तो फ्रेंड, जब भी हम फूल gobhi ki sabji बनाते हैं तो हम कढ़ाई में बना करके तैयार करते हैं, जिसे काफ़ी टाइम लग जाता है फूल गोभी को पकने में। लेकिन अगर आप इस तरीके से बना करके तैयार करेंगे तो मात्र पाँच मिनट में हमारी बहुत ही स्वादिष्ट phoolgobhi sabji बन करके तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है पानी। तो आधा गिलास हमने यहाँ पर पानी ऐड कर देना है और पानी डालने के बाद एक बार और हमें यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएँ। और अब हमें यहाँ पर इसको ढक कर के रख देना है। इसके अंदर हमें यहाँ पर एक सीटी लगा लेनी है। ज़्यादा हमें यहाँ पर सीटी नहीं लगानी है, सिर्फ एक सीटी लगाएँगे और एक सीटी लगने के बाद जब अच्छे से अपने आप गैस पूरी निकल जाएगी उसके बाद हम यहाँ पर इसको खोलेंगे।
तो यहाँ पर मैंने एक सीटी अच्छे से लगा ली है और गैस जो है इसकी अच्छे से निकल चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया हमारी सब्ज़ी पक करके तैयार हुई है। और
अब हमें क्या करना है, अब हमें गैस को वापस से चालू कर देना है और हाई फ्लेम पर हमें एक मिनट के लिए और इसको पकाना है। तो आलू और गोभी जो है वो बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर पक करके तैयार हो चुके हैं। अब एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाएँगे तो जो पानी इसमें रह गया है वो अच्छे से सूख जाएगा और बहुत ही बढ़िया हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाएगी। तो अब हमें यहाँ पर ऐड कर देनी है आमचूर पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। सभी को यहाँ पर हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और बस एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हमें यहाँ पर इसको पका लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिल्कुल खड़ी सब्ज़ी हमारी बन करके तैयार होगी, बिल्कुल भी नहीं घुटेगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगी। तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाती है और साथ ही साथ इसका टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। लास्ट में हमें यहाँ पर ऐड कर देना है धनिया। धनिया पत्ती डालने के बाद अच्छे से हमें यहाँ पर इसको मिक्स कर देना है। तो लीजिए तैयार है फ्रेंड्स, पाँच मिनट में बहुत ही टेस्टी हमारी आलू gobhi ki sabji. तो आप एक बार मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप ये रेसिपी फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स गर्मा गर्म सब्जी को सर्व करते हैं। आलू gobhi ki sabji को आप पराठों के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खाएं, सभी के साथ इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि इसमें थोड़ा सा पानी, लेकिन जैसी ये हमारी जो सब्जी ठंडी होगी उसके बाद ये सारा पानी अच्छे से अब्जॉर्व कर लेगी। तो हमें यहाँ पर इस तरीके से ग्रेवी वाली हल्की सी सब्जी रखनी है, ज़्यादा ड्राई हमें यहाँ पर इसको नहीं करना है। थोड़ी देर बाद अपने आप ये ड्राई हो जाती है। तो फ्रेंड्स अब जब भी आपको आलू गोभी की इंस्टेंट सब्जी बनानी हो तो आप इस तरीके से प्रेशर कुकर में बना करके तैयार कर सकते हैं। लास्ट में हमें यहाँ पर थोड़ी सी धनिया पत्ती और डाल देनी है। तो लीजिए तैयार है मिनटों में बनने वाली फूल गोभी की सब्जी की रेसिपी। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।